Okay, so hello everyone, welcome to Adarsh Academy. दोस्तों, आप लोगों का आज नौवां दिन है जो आपका मैथ का क्लास चल रहा है साधारण ब्याज के अंतर्गत, उसका पार्ट नंबर ये टू है। ठीक है, तो अब तक हमने जो है आ, दो से तीन चैप्टर कंप्लीट कर लिया है। इसी तरीके से हम अपने सभी क्लासेस को अच्छे तरीके से कवर करेंगे। एक क्लास क्लास में या एक चैप्टर में, एक क्लास नहीं एक चैप्टर में हम कम से कम जो है दो से तीन वीडियोज़ आपको प्रोवाइड कराएंगे और बेसिक टू एडवांस लेवल पे। ठीक है, तो ये है Simple Interest का पार्ट नंबर टू, साधारण ब्याज का आपका दूसरा पार्ट। इसके साथ साथ फाउंडेशन क्लास हमारा ये मैथ का चल रहा है जो ए टू जेड चैप्टर उन सभी को कंप्लीट कर रहा है और आठ पी एम पर आपका ये क्लास आता है। ठीक है, रात में आपका जो है आठ पी एम पर। और ये जो वीडियो है क्लास है ये आपका S S C, police, U P S I, Bihar S I, railway, U P TET या किसी अन्य एग्जाम के लिए जहां पर मैथ्स से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उन सभी के लिए वेरी यूजफुल है। ठीक है, तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को ऑन कर लें ताकि आने वाली क्लासेस की सूचना आपको मिलती रहे। और इसके साथ साथ जितनी भी चीज़ें हैं, ठीक है, आपके एग्जाम से रिलेटेड जो आपके लिए बहुत यूज़फुल है उन सभी चीज़ों को यहाँ पर पढ़ाया जाएगा। और हमारे पुराने क्लास को अगर आपने नहीं देखा है तो आप चैनल पर विजिट करके उन सभी मैथ के क्लासेस को देख लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने। कल हमने सात क्वेश्चन तक कर लिया था, कल मतलब लास्ट क्लास में हमने सातवें क्वेश्चन तक कर लिया था। अब हम आठवें क्वेश्चन की बात करते हैं। ये साधारण ब्याज में आठवां क्वेश्चन है। वैसे क्वेश्चन तो हमने लगभग साठ सत्तर से ऊपर करा दिए हैं, लेकिन ये आपका आठवां क्वेश्चन है साधारण ब्याज के अंतर्गत, Simple Interest के अंतर्गत। तो जो बेसिक रूल पढ़ाया था उसको आप समझ लीजिएगा, मैंने अच्छे से कवर करा दिया सात क्वेश्चन, उसमें समझा भी दिया है। अब आठवें क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन देखिए, जिसको भी उत्तर पता होगा आप लोग प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। और जो लोग भी लाइव क्लास में आ चुके हैं प्लीज़ आप लोग वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने सभी दोस्तों के साथ, ताकि और लोग भी क्लास में जुड़ जाएँ। और जिनको उत्तर पता हो प्लीज़ आप कमेंट करके उत्तर भी बताते रहिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, यानी आठवां क्वेश्चन है, आठ सौ की राशि तीन वर्षों में साधारण ब्याज पर नौ सौ बीस हो जाती है। यदि दर जो है वो तीन प्रतिशत प्रतिवर्ष बढ़ा दी जाती है तो समान अवधि में वह राशि कितनी हो जाती है। यानी ब्याज की दर जो है वो तीन प्रतिशत प्रतिवर्ष के हिसाब से बढ़ रही है। क्वेश्चन में कह रहा है कि मान लीजिए वो राशि आठ सौ रुपये है, यानी शुरुआत में राशि कितनी होगी आठ सौ, बाद में कितनी हो जा रही है नौ सौ बीस रुपये। और इसमें समय कितना लग रहा है, तो टाइम लग रहा है तीन वर्ष का। लेकिन क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि यदि दर तीन प्रतिशत प्रतिवर्ष, यानी कि दर जो है वो तीन परसेंट दर प्रतिवर्ष के हिसाब से, तो तीन वर्ष में कितना हो जाएगा, तो तीन परसेंट गुणे तीन वर्ष, तो दर कितना हो गया, दर हो गया तीन त्रिक का नौ प्रतिशत। ये हो गया आपका दर। ये बढ़ा हुआ दर है। कौन सा दर है, ये बढ़ा हुआ बढ़ा हुआ दर है, ठीक है, बढ़ा हुआ दर प्रतिशत है नौ प्रतिशत, ये तीन वर्ष में, क्योंकि क्वेश्चन में ही कह रहा है कि यदि दर को, एक कंडीशन दे रहा है कि यदि दर को तीन प्रतिशत प्रति वर्ष के हिसाब से बढ़ा दी जाए तो उसी अवधि में, यानी इसी तीन वर्ष में, इसी समान अवधि में जो राशि है ये नौ सौ बीस, ये कितनी हो जाएगी। तो इसको निकालने से पहले हम नौ प्रतिशत की दर के हिसाब से पहले हम मूलधन निकाल लेते हैं, यानी शुरुआत के धन को निकाल लेते हैं। तो आठ सौ गुणे नौ परसेंट, that implies that आठ सौ गुणे नौ परसेंट हटाएंगे तो कितना हो जाएगा बटा में सौ, जीरो जीरो कट गया, आठ नौ कितना आ गया, बहत्तर रुपए आ गए आपके मूलधन में वृद्धि, ये नौ प्रतिशत के हिसाब से। तो नौ सौ बीस में आप जोड़ना पड़ेगा, तो ये कितना है नौ सौ बीस प्लस बहत्तर, इसको आप जोड़िएगा तो ये आ जाएगा दो सात दो नौ, नौ सौ बानवे आपका बढ़ा हुआ धन हो जाएगा आंसर। समझ में आया क्वेश्चन में? क्वेश्चन में कह रहा है कि आठ सौ रुपये थे, तीन वर्ष के बाद वो नौ सौ बीस रुपये हो जा रहे हैं। यदि ब्याज की दर तीन प्रतिशत की दर प्रतिवर्ष के हिसाब से बढ़ा दी जाए, तो तीन वर्ष की बात करें तो तीन वर्ष के हम हिसाब से निकालेंगे तो तीन का गुणा करना पड़ेगा, क्योंकि तीन साल, या जोड़ लीजिए या गुणा कर दीजिए, सिंपल बात है। तो नौ परसेंट हो गया, नौ परसेंट आया तीन वर्ष के हिसाब से बढ़ा हुआ। तो क्वेश्चन में पूछ रहा है कि उसी अवधि में, यानी इसी तीन वर्ष के हिसाब में जो राशि है वो कितनी हो जाएगी। तो पहले हम मूलधन में निकालेंगे राशि में कितनी वृद्धि हो रही है, जितनी वृद्धि हो रही है वही वृद्धि नौ सौ बीस के हिसाब से भी हो जाएगी। तो हमने इसमें देखा तो हमने बहत्तर रुपये प्राप्त किए एक्स्ट्रा। तो अगर बहत्तर रुपये एक्स्ट्रा हो रहे हैं नौ परसेंट के हिसाब से, तो नौ सौ बीस में कितना हो जाएगा, वही बहत्तर जोड़ने पड़ेंगे, क्योंकि जो बढ़ा हुआ धन है यही तो ब्याज है, ठीक है, यही तो साधारण ब्याज है बहत्तर रुपये। तो इसमें अगर जोड़ेंगे तो नौ सौ बानवे रुपये आपका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, नौवां क्वेश्चन, रुपए इक्कीस सौ की राशि दो वर्षों में साधारण ब्याज पर तेईस सौ बावन रुपये हो गई। यदि ब्याज की दर एक प्रतिशत घटा दी जाती है तो नई ब्याज क्या होगी। सेम क्वेश्चन है, ठीक है, बस इसमें घट रहा है। इक्कीस सौ रुपये थे, कितने हो जा रहे हैं, ये हो जा रहे हैं तेईस सौ बावन, कितने वर्ष में, तो दो वर्ष में। तो आपसे क्या कह रहा है कि यदि ब्याज की दर एक प्रतिशत घटा दी जाए, और ये जो ब्याज की दर होती है ये प्रतिशत जो घट रही है वो हमेशा याद रखिएगा जनरली वो प्रतिवर्ष के हिसाब से होती है, ठीक है। तो अब क्वेश्चन में चूंकि दो वर्ष बोल रहा है और एक प्रतिशत घटा दी जा रही है, यानी कि वार्षिक रूप से, तो अगर ब्याज की दर एक प्रतिशत घट रही है और हमें दो वर्ष के हिसाब से निकालना है तो दो वर्ष गुणा करेंगे तो कितना मिल जाएगा, दो प्रतिशत मिल गया हमें दर दो वर्ष में, ठीक है, दो प्रतिशत दर हमें मिला कब, दो वर्ष में। अब हमको नई ब्याज क्या है ये बताना है। तो नई ब्याज निकालने के लिए, चूंकि ये ब्याज की दर है प्रतिशत में, तो हमें ब्याज निकालना है। तो पहले हम क्या करेंगे, मूलधन इक्कीस सौ गुणे जो आपका ब्याज दर प्रतिशत है, तो दर कितना है दो परसेंट, बराबर क्या होता है, Simple Interest होता है, ठीक है, सिंपल फार्मूला होता है Simple Interest.
तो Simple Interest अभी हटा दीजिए, पहले हम मान निकाल लेते हैं, ठीक है। इसको आप क्या करिएगा, परसेंट हटाएंगे, जब प्रतिशत हटाइएगा तो बटा में सौ हो जाता है। तो चलिए प्रतिशत हटा देते हैं, यहीं पर सीधा हटाकर यहीं पर प्रतिशत बटे सौ लिख देते हैं। दो जीरो से दो जीरो कट गया, इक्कीस दूनी कितना आ गया, बयालीस रुपये। तो अब आप बयालीस रुपये आपको प्राप्त हुआ, ठीक है। अब आप दो सौ सॉरी बयालीस रुपये आपको प्राप्त हुआ, लेकिन पहले जो ब्याज की दर थी, अगर इक्कीस सौ और तेईस सौ पचास में से इक्कीस सौ को घटाएंगे तो इनके बीच का जो ब्याज मिलेगा वो कितना मिलेगा, वो पहले वाले दो वर्ष का ब्याज मिलेगा। तो पहले वाले दो वर्ष का ब्याज कितना है, तो ये भी निकाल लीजिए पहले यहीं पर, तेईस सौ बावन माइनस इक्कीस सौ, तो कितना मिल गया, दो सौ दस, दो सौ दस रुपये मिल गए। कितना मिल गया, दो सौ दस रुपये। तो ये तो शुरुआत का ब्याज था, ठीक है, एक मिनट, हाँ ये शुरुआत का ब्याज था दो सौ दस, और ये दो आ, एक प्रतिशत जो ब्याज की दर बढ़ा घटाई जा रही है उसके हिसाब से। तो आपसे क्वेश्चन में ये नहीं पूछ रहा घटा हुआ, ये पूछ रहा है नई ब्याज क्या होगी। तो नई ब्याज क्या होगी, पुरानी में से जब आप ये वाली हटा देंगे जो घट घट रही है तो आपको नया ब्याज मिलेगा। तो दो सौ दस माइनस बयालीस बराबर आपका आ जाएगा, एक मिनट, दो सौ दस नहीं दो सौ बावन आ रहा है, ये दो सौ बावन है, ठीक है, ये दो सौ बावन आएगा। तो दो सौ बावन में से आप बयालीस घटाएंगे तो आपको दो सौ दस रुपये ये नया ब्याज मिलेगा। मैं फिर से समझा दे रहा हूँ कैसे हमने किया। क्वेश्चन में कह रहा है कि इक्कीस सौ रुपये थे, दो वर्ष की अवधि पर उसमें कुछ वृद्धि हुई ब्याज की और वो तेईस सौ बावन रुपये हो गए। तो वो जो दो वर्ष की वृद्धि हुई वो कितने रुपए की हुई, तो अगर आप इनको घटाएंगे तो तेईस सौ में से इक्कीस सौ घटाएंगे तो कितना आएगा, दो सौ बावन रुपये आएगा। ये पुराना ब्याज है, पुराना ब्याज। अब क्वेश्चन में कह रहा है यदि ब्याज की दर एक प्रतिशत घटा दी जाए तो प्रतिवर्ष के हिसाब से, तो दो वर्ष के हिसाब से कितना हो जाएगा, दो परसेंट दर दो वर्ष में घट जाएगी। तो जो घटी है उसको निकालेंगे मूलधन के हिसाब से, तो बयालीस रुपये आया। शुरुआत में कितना था दो सौ बावन और घट के कितना आया बयालीस। तो जब दो सौ बावन में से बयालीस घटाएंगे तब आपको जो मान मिलेगा वो आपका नया ब्याज मिलेगा। समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं? मेन ब्याज, शुरुआत का जो ब्याज था वो इतना था, उसमें से इतना ब्याज घट गया, बयालीस रुपए का ब्याज जो है ये घट गया। अगर बयालीस रुपए का ब्याज घट गया इसमें, तो जो नया ब्याज मिलेगा वो हमें मिलेगा दो सौ दस, क्योंकि पुराने में से घटा हुआ घटा देंगे तो हमको दो सौ दस मिल जाएगा, जो कि नया ब्याज होगा। चलिए अगला क्वेश्चन। अब क्वेश्चन थोड़ा सा चेंज हो रहा है। यदि किसी धनराशि पर तीन सही साढ़े तीन सही तीन बटे चार प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर से दो सही एक बटा तीन वर्षों का ब्याज दो सौ दस है तो वह राशि कितनी होगी। अब देखिए यहाँ पर दर प्रतिशत कितना दिया है, तीन सही तीन बटे चार परसेंट।
समय कितना दिया है, समय दिया है दो सही एक बटा तीन परसेंट। ब्याज कितना दिया है, ब्याज दिया है दो सौ दस रुपये। ऐसे अगर आप लिख लेंगे तो आपको समझ में आएगा कि क्या क्या चीज़ें हो रही हैं। अब आपसे जो पूछ रहा है उसको निकाल लीजिए, वेरी सिंपल है निकालना। क्वेश्चन में क्या कह रहा है, क्वेश्चन में कह रहा है कि प्रतिवर्ष की दर से इतने वर्षों का ब्याज इतना है, तो राशि पूछ रहा है। अगर इतने वर्षों की बात कर रहा है, दो सही एक बटा तीन वर्षों की, तो हम सीधा इसी का निकाल लेते हैं दर प्रतिशत। तो पहले कितना था, तीन सही तीन बटे चार परसेंट दर था। कितने वर्ष की बात कर रहा है, तो दो सही एक बटे तीन वर्ष की बात कर रहा है। समय ये वर्ष में है, ठीक है, समय ये वर्ष में है। तो जब इतने वर्ष की बात करें सीधा इतने वर्ष का दर निकाल लेते हैं। तो गुणा करिए, जो गुणा करने लायक हो कटने लायक हो उसको काटिए, गुणा करिए। अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा चार तिया बारह, बारह तीन कितना हो गया पंद्रह बटे चार गुणे तीन दूनी छः एक सात, सात बटे तीन। तो इसको गुणा करेंगे तो पंद्रह सते पैंतीस बटे और तीन पचे पंद्रह, ये कट जाएगा, ठीक है, तीन पचे पंद्रह ये कट गया, तो पाँच सत्ते पैंतीस और बटे चार, ये प्रतिशत आ गया नया दर दो सही एक बटा तीन वर्ष के हिसाब से, ठीक है। अब आपसे कह रहा है कि वर्षों का ब्याज जो है वो दो सौ दस है। फार्मूला आपको पता है कि P यानी प्रिंसिपल अमाउंट यानी मूलधन गुणे दर प्रतिशत बराबर Simple Interest होता है। तो P तो हमें पता नहीं है, हमें P ही निकालना है। दर प्रतिशत कितना है पैंतीस बटे चार परसेंट और Simple Interest हमें पता है दो सौ दस है। तो इसी को सॉल्व कर लीजिए, ये परसेंट हटाएंगे तो बटा सौ हो जाएगा, तो P into पैंतीस बटे चार गुणे सौ बराबर दो सौ दस। जो कटने पिटने लायक उसको काटिए, तो ये अगर आप काटेंगे तो पैंतीस ये छः बार जाएगा, ठीक है, तो ये हो गया चार सौ और चार सौ उधर गया तो छः चौक चौबीस और दो जीरो ये, तो ये आ गया आपका चौबीस सौ रुपये। ये आपका जो मूलधन था या राशि जो था वो इतना आ गया, ठीक है। कुछ नहीं करना था, कह रहा है कि धनराशि पर इतने परसेंट का ब्याज है, तो तीन सही तीन बटे चार परसेंट का अगर ब्याज है, ठीक है, और उसके बाद कह रहा है इतने वर्ष का हमें निकालना है, कितने वर्ष का, दो सही दो सही एक बटा तीन परसेंट का, दो सही एक बटा तीन वर्ष का निकालना है और ब्याज कह रहा है दो सौ दस। तो हमें फार्मूला तो पता है, फार्मूला होता है P into दर percent equal to simple interest. लेकिन जो दर प्रतिशत होता है, ये दर प्रतिशत जो होता है ये हमेशा जब भी क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे तो हमेशा ध्यान में रखिएगा, ये दर प्रतिशत जितना भी वर्ष लास्ट में कह रहा है उस वर्ष को ऐड करके निकालना है, ठीक है। तो जब दो सही एक बटा तीन वर्ष की बात कर रहा है और ये केवल एक वर्ष के हिसाब से है, तो हम इतने वर्ष का निकालेंगे। निकालने के लिए क्या करेंगे, दोनों में गुणा कर देंगे। गुणा करके जो मान आया वो आपका हो गया दर प्रतिशत दो सही एक बटा तीन वर्ष के हिसाब से, यानी सात बटा तीन वर्ष के हिसाब से। अब उसके बाद इसको फिल कर दीजिए, ये भी फिल कर दीजिए, गुणा भाग करके काट पीट के उत्तर निकाल लीजिए। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। चौदह ग्यारहवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, किसी धनराशि मतलब कोई धनराशि है या कितनी धनराशि छः वर्ष में चार प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर से चार सौ छियानवे हो जाएगी। सिंपल, ठीक है, ज़्यादा कोई ट्रिक नहीं है, एक लाइन का सवाल है, लेकिन फिर भी हम समझाने के लिए आपको चार पांच लाइन में समझाते हैं। क्या कह रहा है, छः वर्ष में चार प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर। पहले बात तो ये जान लीजिए दर प्रतिशत कितना है, चार परसेंट। समय कितना है, समय है छः वर्ष। तो छः वर्ष के हिसाब से पहले तो आप दर निकाल लीजिए। तो छः वर्ष के हिसाब से अगर दर निकालेंगे तो चार परसेंट दर गुणे छः वर्ष बराबर जो मिला छः चौक के चौबीस परसेंट, ये दर मिल गया। कितने पे मिला, छः वर्ष प्रति छः वर्ष के हिसाब से, मतलब ये छः वर्ष का हमने निकाल लिया। ये प्रतिवर्ष हमने लिख दिया, लेकिन वो समझने के लिए प्रति नहीं होगा, ये डायरेक्ट समझने के लिए कि छः वर्ष के हमने हिसाब से निकाल लिया, ठीक है। ये छः वर्ष के हिसाब से है चौबीस परसेंट दर। अब क्वेश्चन का अगला पार्ट पढ़िए, कह रहा है कि ब्याज की दर वो चार सौ छियानवे हो जाएगी। तो क्वेश्चन में कह ही रहा है कि ब्याज की दर जो हो रही है वो कितनी हो रही है, चार सौ छियानवे। हमने माना, हमने एज्यूम किया कि सौ रुपये उधार दिए होंगे, हमने माना कि सौ रुपये उधार दिए होंगे। तो अगर सौ रुपये उधार दिए होंगे तो सौ रुपये पर अगर आप चौबीस परसेंट दर रखेंगे, चौबीस परसेंट, तो सौ रुपये का चौबीस परसेंट कितना होगा, चौबीस रुपये होगा। तो अगर ये सौ रुपये रहा होगा और चौबीस रुपये का इसमें ब्याज जोड़ लीजिए तो कितना उत्तर हो जाएगा, एक सौ चौबीस हो जाएगा। ये आपका मिश्रधन प्राप्त होगा। हमने माना मूलधन सौ रहा होगा, तो अगर हमने दर प्रतिशत निकाला है चौबीस परसेंट, अगर सौ का आप चौबीस परसेंट दर निकालेंगे तो चलिए निकाल के भी दिखा देते हैं। सौ गुणे चौबीस परसेंट है तो बटा सौ कर दीजिए, ये सौ से सौ कट गया, कितना आया, चौबीस से तो आया, तो हमने वही चौबीस यहाँ पर जोड़ लिया डायरेक्ट, ये एक स्टेप हमने स्किप कर दिया। तो हमने माना कि वो जो धन रहा होगा वो सौ रहा होगा, तो सौ रहा होगा और सौ का अगर चौबीस परसेंट हम निकालेंगे तो चौबीस परसेंट निकलेगा चौबीस, तो वो चौबीस जोड़ेंगे, ये चौबीस ब्याज है, चौबीस क्या है, ब्याज है, तो चौबीस ब्याज पर कितना हो गया आपका मिश्रधन, जो आपका अमाउंट आया वो कितना हो गया, एक सौ चौबीस हो गया, और ये सौ मान लेते हैं मूलधन, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन में कह रहा है कि जो ब्याज की दर है वो चार सौ छियानवे हो जाएगी। क्या कह रहा है, चार सौ छियानवे। अब देखिए हमें कितना मिला, हमें टोटल जो मिला वो एक सौ चौबीस मिला, लेकिन क्वेश्चन में ही कह रहा है धनराशि जो है वो चार सौ छियानवे हो जाएगी। जब कह रहा है चार सौ छियानवे हो जाएगी, हमेशा जो चीज़ कंप्लीट हो जाता है, फाइनल हो जाता है, वो हमेशा मिश्रधन होता है, यानी लास्ट वाला अमाउंट होता है। मान लीजिए हमने सौ रुपये दिए और उसमें कुछ रुपए मिलकर वो, मान लीजिए सौ रुपये दिए और उसमें कुछ रुपए मिलकर वो डेढ़ सौ रुपये हो गए हो गए, तो डेढ़ सौ रुपये जो हुआ वो मिश्र धन है, जो उसमें पचास रुपये की वृद्धि हो रही है सौ से डेढ़ सौ होने पे, वो पचास रुपये आपका ब्याज है। तो सौ से चौबीस जुड़ा, यानी ये ब्याज जुड़ा, तो मिश्रधन कितना हो गया एक सौ चौबीस। तो अमाउंट कितना हो गया एक सौ चौबीस। लेकिन क्वेश्चन में कह रहा है एक सौ चौबीस ना होकर के कितना है, चार सौ छियानवे है। कितना है, चार सौ छियानवे। तो ये एक सौ चौबीस ना होकर के कितना है, चार सौ छियानवे। कितने गुने पर है, अब गुना निकाल लीजिए, तो एक सौ चौबीस को चार बार गुणा करेंगे तो एक सौ चार सौ छियानवे मिलेगा। यानी कितने गुने पर है, चार गुने पर है। अगर ये चार गुने पर है तो आपसे पूछ रहा है कितनी धनराशि, तो ये सौ भी कितने पर होगी, चार गुने पर होगी। तो गुणा कर लीजिए तो आपका आ गया चार सौ रुपये आंसर। क्या आ गया, चार सौ आपका आ गया आंसर। समझ में आया? कोई ट्रिक नहीं था, जो बोला हमने उतना कर दिया, उसी हिसाब से हमने निकाल लिया। चलिए अगला क्वेश्चन, बराबर क्वेश्चन देख लीजिए। क्वेश्चन को थोड़ा जल्दी जल्दी करते हैं और जिनको भी उत्तर पता हो प्लीज़ बताते रहिए। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ जितने लोग भी वीडियो को देख रहे हैं आप लोग वीडियो को लाइक किया करिए। लाइक करने के साथ साथ अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर किया करिए। डेली आठ पी एम पर आपका ये क्लास चलता है, ठीक है। आपको कोशिश करता हूँ कि ये क्लास उपलब्ध करा दूँ। बस कुछ ही दिन में आपका जी के भी स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। तो जी के की क्लास भी आपकी स्टार्ट हो जाएगी, उसके साथ आप अच्छे से पढ़ाई करिएगा। और प्लीज़ डेली क्लास किया करिए, जो लोग भी वीडियो को देखते हैं लाइक भी किया करिए। चलिए अगला क्वेश्चन कह रहा है, यदि किसी धन पर तीन वर्ष के लिए साढ़े बारह प्रतिशत की दर से लगा साधारण ब्याज मूलधन से पैंतालीस सौ रुपये कम है तो मूलधन और Simple Interest निकालना है। हमने माना कि जो अमाउंट रहा होगा, जो धन रहा होगा, ये जो धन है ये कितना रहा होगा, हमने माना पी रहा होगा। कितना रहा होगा, पी, ये हमने मान लिया। तो पी रहा होगा और कितने प्रतिशत के दर से उस पर साधारण ब्याज लग रहा है, तो पी पर कितने परसेंट का लग रहा है, बारह सही एक बटा दो प्रतिशत का लग रहा है प्रतिवर्ष के हिसाब से, तीन वर्ष के लिए। कितने वर्ष के लिए, तीन वर्ष के लिए। तो अगर बारह से एक बटा दो परसेंट की बात कर रहा है, ये मतलब कितना हो गया, एक बटे आठ हो गया, जो मैंने स्टार्टिंग में बताया था रूल, एक बटे आठ। और ये ब्याज है तो ब्याज हमेशा जुड़ रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो अगर जुड़ेगा तो अगर शुरुआत में आठ रहा होगा, ठीक है, और उस पर बारह सही एक बटा दो परसेंट की ब्याज की दर से इस पर क्या लग रहा है, साधारण ब्याज लग रहा है। तो यानी पहले वर्ष में कितना एक, दूसरे वर्ष में कितना एक, तीसरे वर्ष में कितना एक, ठीक है। ये हमने एज्यूम कर लिया, मान लिया, ठीक है। क्योंकि आपको पता है ना, अगर आप एक बटे आठ का, सॉरी एक बटे आठ का नहीं, हमने माना कि जो अमाउंट रहा होगा वो पी रहा होगा, पहले तो यहीं से देख लीजिए। तो बारह सही एक बटा दो परसेंट ब्याज लगा, कितने वर्ष के लिए, तीन वर्ष के लिए। तो अगर आप एक बटे आठ, क्योंकि बारह से एक बटे दो परसेंट का मान कितना होता है, एक बटे आठ होता है, तो हमने माना जो मूलधन रहा होगा वो आठ रहा होगा। तो अगर आठ रहा होगा मूलधन, तो आठ का बारह सही एक बटा दो परसेंट निकालेंगे तो आपको केवल एक प्राप्त होगा। तो पहले साल कितना मिलेगा? पहले साल भी एक मिलेगा, यानी पहले साल ब्याज मिलेगा एक, दूसरे साल कितना मिलेगा एक, तीसरे साल कितना मिलेगा एक। और बात भी तो तीन ही वर्ष की हो रही है। यहाँ पर देखिए क्या कह रहा है, तीन वर्ष के लिए। समझ में आ गया? फिर से समझा दे रहा हूँ। हमने माना कि अमाउंट पी रहा होगा, इस पे बारह सही एक बटा दो परसेंट का दर से ब्याज लग रहा है, तो बारह सही एक बटे दो परसेंट की दर, ठीक है। अगर बारह से एक बटे दो परसेंट की मान देखें तो एक बटा आठ होता है, इस पे ब्याज है तो हमेशा ब्याज ऊपर वाला जुड़ जाएगा। तो अगर माना हमने मूलधन आठ रहा होगा तो आठ का बारह सही एक बटा दो परसेंट कितना आएगा? एक आएगा। कितना आएगा? एक आएगा। तो यानी कि पहले साल ब्याज की ब्याज कितना होगा? एक, दूसरे साल कितना होगा? एक, तीसरे साल कितना होगा? एक। तो तीनों साल का अगर जोड़ेंगे तो आपको तीन मिलेगा, ठीक है। इतना समझ में आ गया? तीनों साल का अगर आप जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा तीनों वर्ष का? एक प्लस एक प्लस एक बराबर तीन परसेंट। इतना समझ में आ गया? यानी तीन तीन परसेंट ना बोलिए इसको, ये परसेंट अब नहीं हो गया, यहाँ पर ये तीन रुपए हो गए, ठीक है, ये तीन रुपए मान लीजिए। अब क्वेश्चन में कह रहा है कि मूलधन से पैंतालीस सौ रुपये कम हो जाएगा, तो आपको मूलधन और सिंपल इंटरेस्ट निकालना है। तो हमने माना कि मूलधन आठ था, तो अगर आठ रहा होगा और उसमें तीन रुपए जो है वो ब्याज, तो अगर आठ रुपए रहा होगा और इसमें तीन रुपए का ब्याज लग गया होगा तो कितने का गैप है मूलधन से ब्याज में? मूलधन से ब्याज में कितने का गैप है? पाँच रुपए का गैप है। और क्वेश्चन में कह रहा है कि साधारण ब्याज मूलधन से पैंतालीस सौ रुपये कम है। साधारण ब्याज जो है ये मूलधन से कितना कम है? पैंतालीस सौ। और हमने देखा कि जो प्रिंसिपल अमाउंट है वो सिंपल इंटरेस्ट से कितना कम है? पाँच रुपये कम है। तो अगर पाँच रुपये कम है और क्वेश्चन में कह रहा है पाँच रुपये ना होकर के पैंतालीस सौ रुपये कम है, तो पाँच रुपये ना होकर के कितना है? पैंतालीस सौ रुपये कम है। कितने गुने पर है? पाँच नवा पैंतालीस यानी नौ सौ गुने पर है। तो जो पूछ रहा है निकाल दीजिए। मूलधन पूछ रहा है तो आठ गुणे नौ सौ गुने पर होगा। सिंपल इंटरेस्ट पूछ रहा है तो तीन गुणे नौ सौ पर होगा, तो नौ त्रिक सत्ताईस डबल जीरो पहला आंसर ये, और आठ नवा बहत्तर डबल जीरो ये आंसर आ गया आपका रुपए में। समझ में आ गया होगा आप लोगों को? नहीं समझ में आया तो फिर से मैं एक अलग तरीके से समझा दे रहा हूँ, ठीक है, फिर से समझ लीजिए। जितने तरीके बताया हूँ उतने तरीके को अप्लाई करिए, एक एक क्वेश्चन का मान आपको आराम से पता चल जाएगा, ठीक है। नहीं समझ में आएगा कमेंट करके बताइएगा, क्वेश्चन को अगले दिन मैं फिर से रिपीट करा दूंगा और समझाने की फिर से कोशिश करूंगा कुछ अलग तरीके से, ठीक है। क्वेश्चन को पहले देख लीजिए अच्छे से क्या कह रहा है। क्वेश्चन को कह रहा है कि बारह सही एक बटा दो परसेंट की दर से ब्याज लग रहा है, ब्याज लग रहा है, लेकिन तीन वर्ष के लिए। अगर तीन वर्ष की बात कर रहा है और हमने माना पहले यहाँ पर क्या कह रहा है, बारह सही एक बटा दो परसेंट की दर से, तो बारह से एक बटा दो परसेंट का मान कितना होता है, एक बटे आठ होता है। अगर मान लीजिए मूलधन आठ रहा होगा तो आठ का बारह से एक बटा दो परसेंट कितना होगा, एक, यानी पहले साल भी एक रुपये का ब्याज लगा होगा, दूसरे साल भी कितना लगा होगा, एक ही परसेंट का, तीसरे साल भी एक ही लगा होगा, क्योंकि साधारण ब्याज में हर साल ब्याज जो होता है वो समान होता है। ब्याज क्या होता है, हर साल इक्वल होता है, लेकिन कंपाउंड इंटरेस्ट में ब्याज की दर हमेशा इक्वल होती है, ठीक है। तो याद रखिएगा साधारण ब्याज में जो ब्याज होता है वो हर साल इक्वल होता है। तो हमने माना कि मूलधन आठ रहा होगा, क्योंकि हमने बारह सही एक बटा दो परसेंट के हिसाब से निकाला, क्योंकि क्वेश्चन में कही रहा है दर जो है बारह सही एक बटा दो परसेंट है, इसका मान एक बटे आठ होता है। तो अगर आठ रहा होगा मूलधन तो उस पर आठ रुपये का बारह से एक बटा दो परसेंट कितना होगा, एक रुपये। तो एक रुपये जो है यहाँ पर ये आपका आ जाएगा ब्याज। तो पहले साल भी एक रुपये का ब्याज, दूसरे साल भी एक रुपये का ब्याज, तीसरे साल भी एक रुपये का ब्याज, यानी तीनों वर्ष की बात करें, अगर तीन वर्ष की बात करें तो एक प्लस एक प्लस एक बराबर तीन रुपये, मान लीजिए तीन रुपये। अब क्वेश्चन में कह रहा है कि पहले तो अगर मान लीजिए मूलधन आठ रहा होगा, जो हमने यहाँ माना है आठ रुपये, तो आठ रुपये में कितने रुपए का ब्याज है, तीन रुपए का ब्याज। तो अगर ये प्रिंसिपल अमाउंट होगा, मूलधन आठ रुपये रहा होगा और Simple Interest हमें तीन रुपये प्राप्त हुआ, तो इनके बीच में जो डिफरेंस है वो कितने रुपए का है, इनके बीच में पाँच रुपए का डिफरेंस है। और ये जो डिफरेंस है, ठीक है, अगर आठ में से तीन निकल जाए तो पाँच मिलेगा, ठीक है। यही जो डिफरेंस है ये दिया हुआ है क्वेश्चन में पैंतालीस सौ, ये पाँच ना होकर के कितना है, क्वेश्चन में कह रहा है पैंतालीस सौ है। क्या कह रहा है, साधारण ब्याज जो है यानी Simple Interest जो है ये मूलधन से पैंतालीस सौ कम है, और हमने देखा कि पाँच ही कम है, लेकिन ये पाँच ना होकर के कितना है पैंतालीस सौ, कितने गुने पर है, तो पाँच से पैंतालीस पैंतालीस सौ को पाँच से भाग दीजिएगा तो नौ सौ मिलेगा, यानी नौ सौ गुने पर है। तो अगर ये नौ सौ गुने पर है तो Simple Interest भी नौ सौ गुने पर होगा, तो तीन गुणे नौ सौ मिल गया आपका सत्ताईस सौ उत्तर। और प्रिंसिपल अमाउंट भी पूछ रहा है, मूलधन भी पूछ रहा है, तो ये भी आपका नौ सौ गुने पर होगा, तो नौ सौ गुणा कर दीजिए, आठ नवा बहत्तर आपका उत्तर आ जाएगा। ठीक है, I hope समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक ही क्वेश्चन पर इतना समय नहीं लगाना है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़िए। तेरहवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, तेरहवां क्वेश्चन पढ़िए। किसी धन पर चार वर्ष के लिए लगा साधारण ब्याज मूलधन से बाईस सौ रुपये कम है, यदि दर जो है वो सोलह सही दो बटा तीन परसेंट है तो मूलधन और साधारण ब्याज ज्ञात करिए। बहुत सिंपल है, क्या कह रहा है, सोलह सही दो बट्टे तीन परसेंट, सोलह सही दो बटे तीन परसेंट का मान कितना होता है, एक बटे छः होता है।
यहाँ पर बात क्या कर रहा है, कह रहा है कि जो साधारण ब्याज है वो मूलधन से बाईस सौ रुपये कम है। सेम क्वेश्चन है। अगर मान लीजिए हमने मूलधन माना छः है, तो अगर छः रहा होगा तो छः का सोलह सही दो बटा तीन परसेंट कितना होगा, एक आएगा। यानी पहले साल भी एक रुपये, दूसरे साल भी एक रुपये, तीसरे साल भी एक रुपये और चौथे साल भी एक रुपये, ये ब्याज आया होगा चार वर्ष के लिए। तो अगर चार वर्ष की बात करेगा तो चार वर्ष के लिए कितना हो जाएगा टोटल, चार रुपये, क्योंकि पहले साल का एक प्लस दूसरे साल का एक प्लस तीसरे साल का एक प्लस चौथे साल का एक बराबर चार रुपये आ गया, चार वर्ष का मिलाकर जो आपका ब्याज है, साधारण ब्याज है। ठीक है, अब क्वेश्चन में कह रहा है कि जो मूलधन है वो साधारण ब्याज जो है वो मूलधन से बाईस सौ रुपये कम है, लेकिन हमने मूलधन कितना माना था, छः रुपये, तो छः रुपये से साधारण ब्याज कितना, चार रुपये। तो अगर देखें मूलधन से साधारण ब्याज कितने रुपए कम है, तो दो रुपये कम है, लेकिन क्वेश्चन में कह रहा है ये दो रुपये ना होकर के कितना है, बाईस सौ रुपये कम है। तो दो रुपये से बाईस सौ, तो कितने गुने पर है, दो जो है ये बाईस सौ से कितने गुने पर है, तो ये अगर आप निकालेंगे तो आपको जो मान मिलेगा वो मिलेगा ग्यारह सौ गुने पर है। ठीक है, अगर ये ग्यारह सौ गुने पर है तो आपका प्रिंसिपल अमाउंट और Simple Interest भी इतने गुने पर होगा, तो इसको भी कर लीजिए। तो ये चार जो है ये भी ग्यारह सौ गुने पर होगा, तो ग्यारह चौक चौवालीस सौ आंसर आ गया। दूसरा ये भी प्रिंसिपल अमाउंट भी जो है आपका ये ग्यारह सौ गुने पर होगा, तो ग्यारह छक्का छाछठ, ये भी आपका आंसर आ गया। ठीक है, तो मूलधन आ गया छाछठ सौ और आपका Simple Interest आ गया, साधारण ब्याज आ गया चौवालीस सौ। ठीक है, तो इस तरीके से मान निकालना है। चलिए फोर्टीन्थ और फिफ्टींथ जो क्वेश्चन है ये थोड़ा सा कंसेप्चुअल है, अच्छे से समझिएगा फिर आप मान निकाल लेंगे। पहले क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िए और एक बार नहीं दो बार पढ़िए, मैं दो बार पढ़ दे रहा हूं आप लोगों के लिए। रुपए इक्कीस सौ की धनराशि को दो भागों में उधार इस प्रकार दिया गया कि पहला भाग छह प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर से चार वर्ष में अर्जित ब्याज, सुन लीजिए, पहले पहले भाग में छह प्रतिशत हर वर्ष के हिसाब से चार वर्ष में जो ब्याज अर्जित किया जा रहा है वो अर्जित किया हुआ ब्याज दूसरे भाग में या दूसरा जो पार्ट है उसमें नौ प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर से दो वर्ष में अर्जित ब्याज के बराबर है। तो आपसे पूछ रहा है दूसरे भाग की धनराशि क्या है। समझ में आ गया? मान लीजिए इक्कीस सौ रुपए है, इसको दो भाग में बांटना है। पहला भाग जो है वो चार वर्ष के लिए उसमें जो ब्याज है छह प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर से वो बराबर है दूसरे भाग का जो दो वर्ष में अर्जित ब्याज है जो नौ प्रतिशत की प्रतिवर्ष की दर से है। तो आपको दूसरे भाग का धनराशि बताना है कितना होगा। ठीक है, तो मान लीजिए इक्कीस सौ रुपये है, ठीक है, इक्कीस सौ को इस तरह से बांटा गया, मान लीजिए ये दो हज़ार है एग्जाम्पल के लिए, और ये सौ रुपये हैं, तो जोड़ेंगे कितना हो जाए इक्कीस सौ। तो आपसे यही पूछ रहा है कि ये दूसरा वाला जो है ये सौ रुपये है या डेढ़ सौ है या क्या है, यही पूछ रहा है कि दूसरा भाग का धनराशि कितना है, ठीक है, यही पूछ रहा है। चलिए अब क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। पहले तो जो बोल रहा है उसको लिखते हैं, ठीक है। क्वेश्चन में कह रहा है कि इक्कीस सौ रुपये की धनराशि थी, कितनी धनराशि थी, इक्कीस सौ रुपये की। तो पहले इक्कीस सौ को तो यहीं निपटा दीजिए, ठीक है, इक्कीस सौ यहाँ पर हो गया। कह रहा है दो भाग, तो हमने माना पार्ट वन और पार्ट टू। क्वेश्चन में क्या कह रहा है फिर से सुनिए, part one part two. Part one में कह रहा है कितने परसेंट ब्याज है, तो छह प्रतिशत की दर से ब्याज लग रहा है। दूसरे भाग में कितना कह रहा है, दूसरे भाग में नौ प्रतिशत की दर से, नौ परसेंट की दर से, कितने वर्ष के लिए, पहले भाग में, पहले भाग में चार वर्ष के लिए, तो गुणे चार वर्ष यहीं कर दीजिए, क्योंकि चार वर्ष कह रहा है तो हम चार वर्ष का एग्जैक्ट निकालेंगे, चार वर्ष की बात कर रहा है। दूसरे भाग में कितने वर्ष की बात कर रहा है, दूसरे भाग में दो वर्ष की बात कर रहा है, तो दो वर्ष यहीं गुणा कर लीजिए सिंपल। तो छह चौक कितना आ गया, चौबीस, ठीक है, तो चौबीस परसेंट दर हो गया, चार वर्ष का एग्जैक्ट निकाल लिया हम। दूसरे भाग की बात कर रहा है, दूसरे भाग में नौ दूनी अट्ठारह परसेंट की दर हो गई दो वर्ष के लिए एग्जैक्टली, ये बराबर है, यही क्वेश्चन में कह रहा है। अब आपसे पी टू का मान पूछ रहा है, क्वेश्चन में कह रहा है पी टू क्या होगा, यही पूछ रहा है, ठीक है। अगर आप क्वेश्चन का लैंग्वेज लिख लिए अपने मैथ के रूल, मैथ के तरीके से, तो आप आसानी से सॉल्व करेंगे। और यही कह रहा है, कह रहा है कि दो, मान लीजिए इक्कीस सौ रुपये हैं, इसका दो भाग हुआ पी वन और पी टू, और ये आपस में इस तरीके से बराबर हैं कि पी वन जो है ये छः प्रतिशत, क्या कह रहा है, छः परसेंट की दर से चार वर्ष के लिए जो ब्याज है वो बराबर है दूसरे भाग का नौ परसेंट की दर से दो वर्ष के लिए जो ब्याज है। तो हमने उसको निकाल लिया। तो P one into चौबीस परसेंट को अगर बटा में करेंगे तो सौ से भाग हो जाएगा, P two into अट्ठारह प्रतिशत को हटाएंगे तो बटा में सौ हो जाएगा, तो सौ से सौ कट जाएगा, इसको काटिए तो छः त्रिक अट्ठारह और छः चौके चौबीस, यानी P one into चार बराबर पी टू इंटू थ्री। तो अगर आप पी वन बटे पी टू निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन बटे चार, क्योंकि ये जो चार है ये नीचे आ जाएगा और पी टू यहाँ नीचे आ जाएगा, तो P one into P two निकल गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर, तो अब देखिए क्वेश्चन में क्या कह रहा है। क्वेश्चन में कह रहा है कि जो अर्जित ब्याज है वो इनके बराबर हो गए। तो दूसरे भाग की धनराशि क्या है, मूलधन कितना था, इक्कीस सौ रुपये। अब यहाँ पर देखिए इक्कीस P one plus P two यानी पहला भाग और दूसरा भाग, अगर इन दोनों भाग को जोड़ेंगे तो हमें कितना मिलना चाहिए, हमें इक्कीस सौ मिलना चाहिए। तो अगर तीन और चार को यानी P one is equal to तीन रुपये, पी टू is equal to चार रुपये, अगर इनको जोड़ेंगे तो कितना मिलेगा, सात रुपये। लेकिन क्वेश्चन में कह रहा है ये सात ना होकर के कितना है, इक्कीस सौ है। तो ये सात ना होकर के कितना है, इक्कीस सौ रुपये है। तो अगर सात ना होकर के इक्कीस सौ है तो कितने गुने पर है, तो सात त्रिक इक्कीस यानी तीन सौ गुने पर है। तो पहला भाग भी तीन सौ गुने पर होगा, दूसरा भाग भी तीन सौ गुने पर होगा। तो अगर फर्स्ट पार्ट की बात करें तो फर्स्ट पार्ट आपका तीन गुणे तीन सौ बराबर नौ सौ रुपये आंसर होगा। और दूसरे भाग की बात करें तो आपका चार गुणे तीन सौ गुने पर है, तो तीन सौ गुणा करेंगे तो चार तिया बारह सौ आपका आंसर आ जाएगा। ये आपका आंसर आ गया। समझ में आया कैसे हुआ? ठीक है, कोई ज़्यादा ट्रिक नहीं था, वेरी इजी था। चलिए दूसरा क्वेश्चन इसी तरीके से है, उसको समझ लीजिए तब भी समझ में आ जाएगा। ठीक है, सेम क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन जो हमने अभी समझाए हैं यही क्वेश्चन यहाँ पर है, बस मान जो है चेंज कर दिया है, जो यहाँ पर डाटा थोड़ा सा चेंज कर दिया है, तो कोई बात नहीं, दूसरे डाटा पर हम उसी क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। जिसको आ रहा हो प्लीज़ आप लोग कमेंट करके इसका उत्तर बताइए। ठीक है, टाइम ले लीजिए, आराम से सॉल्व करिए। मैं क्वेश्चन पढ़ दे रहा हूँ। पंद्रहवां क्वेश्चन है। क्वेश्चन कह रहा है कि बावन सौ रुपये की धनराशि को दो भाग में बांटा जा रहा है या उधार दिया जा रहा है। उधार देना या बांटना, ठीक है, वो एक ही बात है। ठीक है, तो उधार दिया जा रहा है और इस प्रकार दिया जा रहा है कि जो पहला भाग है उस पर तीन प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर से आठ वर्ष में अर्जित ब्याज वो बराबर है, किसके बराबर है, दूसरे भाग पर पांच प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर से अर्जित ब्याज के। तो आपसे दूसरे भाग की धनराशि पूछ रहा है। पहले तो प्रिंसिपल अमाउंट कितना है, बावन सौ रुपये। मान लेते हैं पी वन और पी टू, यानी पहला जो भाग रहा होगा वो पी वन रहा होगा, दूसरा भाग पी टू रहा होगा। ठीक है, हमने ये मान लिया। अब इसी के हिसाब से हम सॉल्व करते हैं। P one is equal to P two, लेकिन किस कंडीशन में, उसमें कुछ कह रहा है इनकी ब्याज की दर कब बराबर होगी। तो अब आपको पहले देखना है कि कितना दिया है। पहले भाग में कह रहा है कि तीन प्रतिशत तीन परसेंट की दर है, कितने वर्ष के लिए, आठ वर्ष के लिए। दूसरे भाग में कितना कह रहा है, दूसरे भाग में कह रहा है पांच परसेंट की दर है, कितने वर्ष के लिए, तीन वर्ष के लिए, और इनका जो ब्याज है वो आपस में बराबर है। तो अब यहां पर ब्याज देख लीजिए, ब्याज क्या होता है, सिंपल इंटरेस्ट फार्मूला क्या होता है, P into दर प्रतिशत बराबर सिंपल इंटरेस्ट। और मान लीजिए ये पहले वाले भाग का है तो दूसरे वाले भाग का क्या होगा, पी टू इंटू दर प्रतिशत बराबर सिंपल इंटरेस्ट। तो सिंपल इंटरेस्ट सिंपल इंटरेस्ट बराबर हो गया, यानी पहला पार्ट इक्वल टू दूसरा पार्ट, यानी पी वन इंटू दर प्रतिशत बराबर पी टू इंटू दर प्रतिशत। वही चीज़ यहाँ पर है, ठीक है, कुछ अलग चीज़ नहीं है। ये जो स्टेप समझाने वाला था यही मैंने स्किप किया है, ठीक है, तो ये याद रखिएगा। चलिए अब इसी को यहाँ पर अप्लाई कर देते हैं। जिसको भी समझ में आ रहा हो प्लीज़ आप लोग कमेंट करके बताते रहिए, ठीक है। चलिए अब देखिए, तो आठ त्रिक कितना हो गया, चौबीस परसेंट, क्योंकि यहाँ पर आठ वर्ष की बात हो रही है तीन प्रतिशत की दर से। ये कितना है, पाँच प्रतिशत तीन वर्ष के लिए, तो पाँच तिया कितना हो गया, पंद्रह परसेंट। ये आपका बराबर है, क्वेश्चन में कह रहा है। तो इसी को सॉल्व कर लीजिए, पी वन इंटू चौबीस बटे सौ बराबर पी टू इंटू पंद्रह बटे सौ, सौ से सौ कट गया, तीन पचे पंद्रह, तीन बटे चौबीस, तो पी वन बटे पी टू बराबर कितना हो गया, पाँच बटे आठ। तो अगर आप इसको देखें तो पहला भाग कितना हो गया, पहला भाग हो गया पाँच, दूसरा भाग कितना हो गया आठ, और दोनों को जोड़े तो कितना हो गया, आठ पाँच कितना हो गया, तेरह। लेकिन क्वेश्चन में कह रहा है ये जो अमाउंट है ये तेरह ना होकर के कितना है, ये अमाउंट थर्टीन ना होकर के कितना है, ये है बावन सौ। तो तेरह ना होकर के बावन सौ है, कितने गुने पर है, तेरह चौको बावन, यानी चार सौ गुने पर। तो पहला पार्ट भी चार सौ गुने पर होगा, दूसरा पार्ट भी चार सौ गुने पर होगा। तो फर्स्ट पार्ट की बात करें तो पाँच गुणे चार सौ और सेकंड पार्ट की बात करें तो ये आठ गुणे चार सौ गुने पर। तो गुणा कर दीजिए तो पाँच चौक के बीस और दो जीरो आगे, आठ पच्चे आठ चौक बत्तीस, दो जीरो आगे। तो आपसे कौन सा भाग पूछ रहा है, दूसरा भाग, तो दूसरा भाग हो गया आपका बत्तीस सौ रुपये आंसर, ठीक है। और बत्तीस सौ और प्लस दो हज़ार कितना हो गया, बावन सौ, उत्तर आ गया, ठीक है। तो ये हो गए आपके क्वेश्चन, ठीक है। तो अब मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा दिया, थोड़े से टफ लेवल के थे लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट थे, आपके एग्जाम में ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को सभी दोस्त लाइक करें, अपने सभी दोस्तों के साथ वीडियोज़ को शेयर करें और जितना हो सके, ठीक है, लोगों को क्लासेस के बारे में बताइए। तो सिंपल इंटरेस्ट का ये पार्ट नंबर टू खत्म हो गया। I think एक पार्ट और मैं करा दूंगा अच्छे तरीके से, ठीक है। जो भी एनालिसिस की चीज़ें होंगी, ठीक है, उन चीज़ों को करा दूंगा, जो एडवांस की चीज़ें होंगी उसको मैं करा दूंगा, ठीक है। तो फाउंडेशन कोर्स का ये मैथ का क्लास चल रहा है। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लिए होंगे, जो लोग क्लास को यहाँ तक देखे हैं, और बेल आइकन को ऑन कर लिए होंगे, ठीक है। चलिए तो अब वीडियो को यहाँ पर इन करते हैं, मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में, नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।